मुझे तो समझ में नहीं आता।
तुहिन, ये बड़ा आरोप है। सबसे पहली बात तो ये सब गदगद है। मैं maharashtra की politics पर भी आऊंगी, देवेंद्र फडणवीस का चेहरा प्रोजेक्ट होगा कि नहीं उस पर भी आऊंगी, लेकिन तुहिन, ये जोड़ तोड़ की राजनीति कि भाई संजय सेठ को एंड मोमेंट पर उत्तर प्रदेश में खड़ा कर दिया, नंबर नहीं थे फिर भी खड़ा कर दिया क्योंकि पता था समाजवादी पार्टी के आठ विधायक क्रॉस वोटिंग करेंगे। उत्तराखंड में यह पता था, हिमाचल में माफ कीजिए, हिमाचल में यह पता था कि अभिषेक मनु सिंघवी के खिलाफ नहीं जीतेंगे, क्रॉस वोटिंग करेंगे, congress के छह बागी हो जाएंगे। तो इन ये जोड़ तोड़ के खेल पर फिर गदगद होने का सवाल तो नहीं बनता, वो नैतिक आधार तो नहीं है, ये तोड़फोड़ ही है ना। तो इन
बात है, कितनी विचित्र बात है कि 4 जून से ये जो इंडी अलायंस खेमा है ये चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि चुनाव ये लोग जीते, लेकिन इनके जो पार्टी के सदस्य हैं, इनके पार्टी के सदस्य इनके शीर्ष नेतृत्व पर भरोसा नहीं करते हैं और जब ऐसे मौके आते हैं वोटिंग करने के, जैसे कल maharashtra में आए थे तो क्रॉस वोटिंग करते हैं। और आज भी 24 घंटे बाद भी congress पार्टी जो है इन 7-8 एमएलए को सैक नहीं कर पाई है, निकाल नहीं पाई है, कारण बताओ नोटिस नहीं दे पाई है। और उसके बाद ये हमसे सवाल पूछते हैं कि आपको, आपने कुछ गड़बड़ किया होगा। अरे फैक्ट ये है कि हिंदी में फ्लूक को कहते हैं आकस्मिक लाभ। ये जो रिजल्ट आया लोकसभा का, ये इनके लिए एक फ्लूक था। इन्होंने खुद अपेक्षा नहीं की थी क्योंकि उन्होंने एक झूठ का जो एक, एक जाल बिछाया था, तरह तरह के जो इन्होंने अफवाहें फैलाए कि रिजर्वेशन समाप्त हो रहा है, उसका कहीं ना कहीं इनको लाभ मिला और उस वजह से इनकी जो है परफॉर्मेंस लोकसभा में अच्छी रही।
हम्म
लेकिन कल जो हुआ maharashtra में वो एक बहुत बड़ा मोड़ है maharashtra की राजनीति में।
नहीं, लेकिन तुहिन एक सेकंड, तुहिन एक सेकंड, तुहिन एक सेकंड, तुहिन, तुहिन इस सवाल का जवाब दीजिए जरा, तुहिन इस बात का जवाब दीजिए। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव के वक्त में एन मोमेंट पर छह घंटा पहले, आठ घंटा पहले संजय सेठ को एडिशनल कैंडिडेट के तौर पर खड़ा किया, नंबर नहीं था आपके पास, लेकिन इधर से समाजवादी पार्टी के विधायक टूटकर चले गए, आपको, आपको मंजूर हुआ, आपको मंजूर हुआ।
देखिए गरिमा जी, रा-, राजनीति में
congress के बागी विधायकों ने क्रॉस वोटिंग किया आपके कैंडिडेट हर्ष महाजन को लेकर, वो मंजूर हुआ आपको।
राजनीति नहीं, नहीं, मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपके पास,
Tuhin Sinha, party with the difference फिर कहां रह गया?
अगर आपके पास जानकारी है गरिमा जी,
एसपी भी कबूल, congress भी कबूल। हाँ,
अगर आपके पास जानकारी है कि पैसे का लेन देन हुआ है तो प्रमाण रखिए, उस पर मैं उत्तर दूंगा।
हम्म, नहीं मैं,
राजनीति में महत्वाकांक्षा बहुत आवश्यक होता है। यदि महत्वाकांक्षा ना हो तो तीसरी बार हम भी congress की तरह विपक्ष में बैठ रहे होते।
हाँ,
राजनीति में महत्वाकांक्षा आवश्यक होता और अगर हमारे पास जानकारी है, अगर हमें संकेत मिले हैं कि क्रॉस वोटिंग होने वाला है, तो क्या हम उसका लाभ नहीं उठाएं?
हम्म,
आप उनसे सवाल पूछिए ना। congress और समाजवादी पार्टी अगर माहिर है, हमारे तरफ से तो क्रॉस वोटिंग नहीं होती है।
हाँ,
आज जो है स्थिति चैलेंजिंग है हमारे लिए 200 हम 303 से उतरकर 240 पर आ गए हैं तो उसके बाद भी अगर हमारे जो एमएलएज हैं वो पूरी तरह लॉयल हैं और इनके एमएलएज लॉयल नहीं हो पाते हैं तो सवाल यह है कि कहीं ना कहीं इनका जो नेतृत्व है वो इनके इनके जो फुट सोल्जर्स हैं, इनके जो एमएलएज हैं, उस पर इनका विश्वास नहीं जीत पाया है।
हम्म। यानी कि तुहिन, ये तो मानिए कम से कम कि सबसे भ्रष्टाचारी पार्टी का टैग congress को देती है भारतीय जनता पार्टी, आपके शीर्ष नेता, और वो सारे भ्रष्टाचारी आपको कबूल हैं क्योंकि वो आपका एक एमएलसी कैंडिडेट जितवा देंगे।
नहीं, वो सात आठ के बारे में अगर आपके पास स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की तब कहिए, सारे के क्रेडेंशियल्स रखिए आप।
हाँ। हाँ।
लेकिन अगर कोई क्रॉस वोटिंग कर रहा है, हम क्या कहें उनको कि आप मत करिए, हमें नहीं चाहिए आपके वोट।
हाँ। हम्म।
फिर पैसे क्यों दे रहे भैया, पैसे क्यों दे रहे?
देखिए, मैं वही कह रहा हूं कि अगर हम महत्वाकांक्षी ना हो तो हम भी इनकी तरह तीसरी बार जो है विपक्ष में बैठेंगे और कंसोलेशन प्राइज जीतकर, कंसोलेशन प्राइज जीतकर हम यही कहेंगे कि एक तिहाई प्रधानमंत्री है।
हम्म।
लेकिन हम चौथी बार भी इनकी तरह जो है, ये, ये चौथी बार भी मैं आपको बता रहा हूं विपक्ष में ही बैठने वाले हैं।
अच्छा, लेकिन तुहिन, तुहिन इस पर इतना गदगद होने की जरूरत की पूरा आपका पूरा ऑर्गेनाइजेशन इसको सेलिब्रेट कर रहा है, इस पर इतना गदगद होने की क्या जरूरत है भाई?
लेकिन इतना अत्यधिक उतावलापन दिखाते हैं।
ये तो जोड़-तोड़ का मैंडेट है, ये जनता का मैंडेट है, मैंडेट तो है नहीं, जनता का मैंडेट तो मिला एक महीना पहले।
नहीं, देखिए, ये बहुत बड़ा संकेत है, ये एक, एक बहुत बड़ा मोड़ है maharashtra की राजनीति में।
हाँ।
देखिए, इससे पहले दो हफ्ते पहले जो है, जो maharashtra का बजट प्रस्तुत किया गया वो एक टर्निंग पॉइंट था। जो महा-, जो, अ, सीएम लाडली बहन योजना स्कीम लाई गई, जहां, अ, उसके अलावा जो तीन फ्री सिलेंडर की स्कीम लाई गई, ये सब जो है एक बहुत बड़ा मोड़ था। और कल उस मोड़ की पुष्टिकरण हुई है जब हमने देखा कि congress के नेताओं को खुद अपनी पार्टी पर विश्वास नहीं है।
हाँ।
और ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि आने वाले तीन महीने में जो, जो असेंबली चुनाव होंगे उसमें जो है congress जो है बैकफुट पर जाएगी और हमारा पलड़ा जो है भारी रहेगा।
तो सात विधायक इधर अगर चले गए तो हिंद, सात विधायकों का इधर आना 288 की विधानसभा में बीजेपी को बढ़त देता है, यही ना?
इसलिए ये एक जीत का जो है मेरे ख्याल से कारण बनता है। देखिए, सात एमएलएस के आने की बात ही नहीं है।
हाँ।
इन, ये इन एमएलएस को अपने
अरे तू ही रहने दो बेटा।
आती हूँ किशोर जी, आती हूँ।
नेतृत्व पर विश्वास का अभाव है। बीच में एक दो एंकर है क्या यहां पर?
तो है, तो है,
इस शो में बीच में लोग नहीं बैठ बोलते हैं, इसलिए आप भी शांत होकर बैठिए जो भी बोल रहे थे।
तो है, तो है, तो है, एक सेकंड, तो है, एक सेकंड, इतना नाराज ना हो।
देखिए, ये जो आठ लोगों ने इधर वोट किया है, इन्होंने अपने नेतृत्व पर विश्वास का अभाव जताया है।
हाँ।
ये निश्चित रूप से महायुति के लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज देता है।
हम्म। हाँ, तो पूरी congress सिमट कर बीजेपी में आ गई और ये बीजेपी के लिए एडवांटेज है।